खेत की तैयारी आपने अच्छे से की होगी, मान लो जैसे पलेवा लगाया, फिर आपने दो तीन बार खेत को जुताई की, पाटा लगाया और अब इसमें हमें बुआई करनी है। बुआई करने के लिए आप सीड ड्रिल जो मशीन है, गेहूं का, गेहूं की बुआई में जिसका प्रयोग किया जाता है या अन्य प्रकार की सीड ड्रिल है, उसका प्रयोग आप कर सकते हैं। देसी हल का प्रयोग कर सकते हैं या जो अन्य उपयुक्त यंत्र हो उसका आप प्रयोग कर सकते हैं बुआई में। और जहाँ तक बीज दर की बात है, इसकी 25 से 30 किलोग्राम बीज दर प्रति हेक्टर है सीधी बिजाई में। और जो बुआई की दूरी है वो 20 से 25 सेंटीमीटर रख सकते हैं। आप 20 सेंटीमीटर भी रख सकते हैं, 25 सेंटीमीटर भी रख सकते हैं। और ये जो बीज आप प्रयोग कर रहे हैं ये पहले से आपका उपचारित बीज होना चाहिए। उपयुक्त फफूंदनाशी से आप इस बीज को उपचारित करें तभी इसकी आप बुआई करें। जहाँ तक खाद और उर्वरकों की बात है तो इस धान में थोड़ा खाद और उर्वरक ज़्यादा लगते हैं। नाइट्रोजन की मात्रा 150 से 160 किलोग्राम, फास्फोरस की मात्रा 60 से 80 किलोग्राम, पोटाश की मात्रा 50 से 60 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की आवश्यकता होती है। साथ ही 20 से 25 किलोग्राम जिंक सल्फेट का भी आप प्रयोग करें। खास करके अगर पिछले साल आपने जिंक सल्फेट का प्रयोग नहीं किया है उस खेत में, तो इस साल उस खेत में जिंक सल्फेट ज़रूर डालें। और ये सारे उर्वरक, नाइट्रोजनधारी उर्वरक की आधी मात्रा, फास्फोरस, पोटाश और जिंक, इनकी सारी मात्रा आप बुआई के समय कूड़ों में डाल दें। और जो बाकी नाइट्रोजन की आधी मात्रा है उसको दो बराबर भागों में बांट लें। पहला, पहला छिड़काव आप बुआई के 20 से 25 दिन बाद करें और दूसरा 55 से 60 दिन बाद। या इसको आप यूँ भी समझ सकते हैं कि धान की कोई किस्म मान लो 120 दिन की है तो उसमें जननिक अवस्था लगभग 55 से 60 दिन के बीच पर आएगी, तो उस दशा में हम नाइट्रोजन का दूसरा छिड़काव करते हैं।